हाई दोस्तो रामगा टेक में आप सभी का स्वागत है दोस्तो आज किस वीडियो में हम बात करने वाले है रोजगार निव जनाले में किस तरह ऑनलाइन रजिस्टेशन किया जाता है तो वो मैं आज सिखाने वाला हूँ पहले ऑफलाइन होता था लेकिन अब गौवर्मेंट और हरेसे वालाइन को पहले हैं तो चलिए दोस्तों ब 아니 टाम गवाएसे सटैर्ट करते मिरा नाम है शाक वार आप देखा दोस्तों को सब्सक्राइब करने के लिए इस और बेल का आईकन आन करे ताके जह भी वर्द चैथे रिलेटट वीडियो में अपलोड करूँ आप तक सबसे पहले पहुंच सके दोस्तों इसको अपलाई करने के लिए आपको विकासपेडिया.टीन पर जाना होगा मैं इसका लिंक अपने वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा पहुंच जाकर इसे आप खोल कर अपलाई कर सकते हैं तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं इसका पांच नियम है पहले आपको रिजिस्टर्ट विट एंपलाई एक्सचेंज आपको यहाँ पर लिखाओ नजरा रहा उसका बेनिफिट तिसीरा आपको रिजिस्टेशन प्रोसेस चौथा में आपको बताया जा रहा है चौथा में आपको आफ लाइन अपलाई करने के लिए बोला जा रहा है आप पांचम में आपको इस्टेट वाइस अपलाई करने के लिए बोला जा रहा है इसमें benefit क्या है benefit हम आपको बताते हैं इसे online apply करने के लिए आपको आपना qualification डालना पड़ता है qualification डालने के बाद अगर आप metric pass है तो आपको metric pass वहाँ डालना होगा उससे क्या होगा कि metric pass का कोई भी vacancy आएगा तो आपको mobile में मान लिजिए आप inter pass डालते हैं और inter pass को कोई vacancy आता है तो आपको mobile message आ जाएगा उससे आपको पता चल जाएगा कि inter pass level को कोई vacancy आया और उससे आप apply कर सकते हैं इसे आप offline भी apply कर सकते हैं आपके नजदी की जो जीले में employment office होगा वहाँ जाके आप सारा document जमा करके apply कर सकते हैं आज मैं जो आपको बताऊंगा उससे online apply करना है और इसका बहुत ही आसान प्रोसेस है आप इसे apply कर लीजिए अगर आप नोकरी तलास कर रहें तो आपके लिए बहुत ही बढ़ है यह विकल्प है नोकरी पाने का मैं आपको यहाँ पे नीचे scrolled on करके दिखाता हूँ देखे यहाँ पे मैं यहाँ पे आपको link देदा रहाँ हूँ यहाँ पे सारा estate का यहाँ पे देखिए दिखाया जा रहा है सभी इस चेट का यहाँ से आप direct website में जाकर apply कर सकते हैं यहाँ पर देखिए माराष्टर है क ज्ञारखंड सब्सक्राय है ज्ञारखंड सब्सक्राइब साइब सब्सक्राइबसेजिस्टर सब्सक्राइब डर्म मुझे इसपर क्लिक करने के यहां पर मेरा doughों न्यूर पड़्ौप सीखर पर क्लिक करूंगा मैं यहाँ पर अपना चून लेता हूं यहाँ पर दिखें कैंड़ीड र्यस्टेंशन विजाड मतलब यह फॉर्म खुल गया मुझे इस फॉर्म को फिल करना होगा तो मैं इस फॉर्म को आपने जीले के हिसाबसे अपने स्टेट के हिसाबसे भरूंगा आप भी अपना स्टेट के हिसाबस चुन लीजिया और अपना जीला की हिसाबसे भरिए तो यहाँ पर देखिए सारा डिटेल में भर देता हूं यहां जीला Employment Office यहां भरना है आपको यहां first name आपको भरना है, last name भरना है, father name भरना है, date of birth भरना है, email id भरना है, यहां पर mother name, mobile number वग्यारा, यहां पर आपको सारा form fill कर लेना है, यहां पर मैं अपना कास्ट भर लेता हूँ, उसके बाद यहां पर mother name, यहां पर आपको अपना address डालना है, उसके बाद यहां आपको qualification डालना है, आप जितनी तक पढ़ाई किये, metric pass हूँ मैं, तो यहां metric मैं चून लेता हूँ, passing year यहां भर देता हूँ, उसके बाद यहां percentage डाल के add कर दूँगा, तो यहां पर मैं add कर द मैं यहां पर अपना percentage डालूँगा, उसके बाद मैं यहां पर add कर दूँगा, यह मेरा दो qualification add हो गया, आप यहां पर ITI का भी भर सकते हैं, डिपलोमा किये तो डिपलोमा भी डाल सकते हैं, तो मेरा कोई भी technical नहीं है, तो मैं यहां पर 12 तक ही डालूँगा, अब यहां पर आपको user name भरना है, user name में आप सबसे simple अपना mobile number डाल दीजिए, उससे आपको आसानी रहेगा, याद रखने के लिए, यहां मैं अपना mobile number डालता हूं, उसके बाद यहां आपको password डालना है, password आपको special, first में आपको capital letter डालना है, उसके बाद small letter डालना है, उसके बाद special character डाल डालना है, उसके बाद alphabetic डालना है, जिससे आपका password कोई बदल ना सके, यहां पर दुबारा से मैं वही password डाल देता हूं, उसके बाद यहां पर देखिए, term and condition पर click करके, यहां पर आपको submit कर देना है, submit करते हैं, यहां पर नया page खूलेगा, यहां पर देखिए, मेरा registration number मिल गया है मुझे, यहां पर आपको document अप्लोड करना होगा, photo upload करना होगा, तो यहां पर देखिए, document अप्लोड है, यहां मैं photo अपना choose कर लेता हूं, यहां मैं अपना photo choose करके डाल देता हूं, uploading में क्लिक कर देता हूं यहां मेरा फोटो अप्लोड हो चुका है आप यहां पर अप्लोड डॉक्मेंट में क्लिक करूंगा यहां पर देखिए सारा डॉक्मेंट आपको अप्लोड करना है आप जितनी क्वालिफिकेशन डालिएगा उतनी यहां पर आपको अप्लोड करनी होगी तो मैं मैं गर्ट किल डाला हूं तो यहां मैं ट्रू और एड्रेस प्रूप और रिजूम में यहां पर बारी बारी कर कि सभी चीज भर लिजिए उसके बाद मैं आपको एक सिंपल में दिखा दिता हूं मैं अपना stickers में डाल देता हो अधार कर्ड में अपना सेलेक्ट करकर-कर यहां Соответ कि ढूर्ट को मैं थलिए करके करें कर दोस्ताप देखें से निर्फ का भीना Sunthose पड़े सब्सक्राइब करके तो आपका काड्व कार्ट यहां के डिखा कि यूख कर देखेंगे टीचेओ बन कर तयार है आप इसे प्रिंट करके कहीं भी आप जिरोक्स दे सकते हैं कोई भी वेकेंसी में अपलाई कर सकते हैं और आप इसे यूज कर सकते तो यह आपका सकसेफुल रजिश्रेशन हो गया है तो मोर अपडेट ज्यादा अपडेट पाना है तो मेरे चैनल को सब्सक्रा कीजिए आज के लिए बस इतना ही धन्यवाद कि अ झाल